So hello everyone, this is Reena and welcome to Fashioneet TV. मेरी एक और रिएक्शन वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यदि आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आ रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना। सपना का रूटीन vlog उन्होंने शेयर किया है, जिसमें एक चैनल पे उन्होंने अपना होम टूर दिया है जो नया घर रेंट में लिया है ग्वालियर में। दूसरा उन्होंने अपने चैनल पर अपनी डेली लाइफ की वीडियो शेयर की है। उससे पिछले vlog में सपना ने ये चीज़ें क्लियर कर दी थी कि अब के बाद वो अपने vlog में सास ससुर का नाम तक नहीं लेगी, लेकिन सपना ने बहुत कोशिशें की थी अपने सास ससुर से बात करने की, उन्हें मनाने की, अपना हक लेने की। शायद उन्हें वो चीज़ें अभी समझ नहीं आ रही है और सपना ने ये चीज़ें कह दी थी कि वो सिर्फ अपना हक मांग रही थी, लेकिन कुछ लोगों के कमेंट की वजह से या फिर हो सकता है ऑफ कैमरा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हो जो हमें नहीं पता, क्योंकि काफ़ी रिश्तेदारों से पता तो देखो चीज़ें चल जाती है कि वो क्या प्लानिंग कर रहे हैं, कैसे क्या करने वाले हैं, कुछ तो सोच ही रखा है उन्होंने भी। तो उस वजह से हो सकता है कि सपना ने अपना हक था वो भी छोड़ दिया। जी हाँ, वो गहने या प्रॉपर्टी जो मांग रही थी कि अपनी यूट्यूब इनकम से जो खरीदा है वो दे दो, फिलहाल तो वो भी अपने सास ससुर के लिए छोड़ दिया है। अब देखते हैं कि एक साल बाद कौन से जो रिश्तेदार हैं जो सास ससुर के साथ रहने वाले हैं, उन्हीं का ही ये सारा मास्टर प्लान है। सपना ने ये चीज़ें क्लियर कर दी है। लेकिन यहाँ पर कमेंट सेक्शन में Anshu के लिए लोग बोल रहे हैं कि शायद Anshu के माता पिता वो हो सकते हैं। तो जी हाँ, हो सकते हैं Anshu के माता पिता हो। और Anshu फिलहाल तो देखो घर अकेले आने वाली नहीं है, क्योंकि अभी वहाँ पर एडमिशन हो चुका है, वहाँ पर उसकी जो स्टडी है वो स्टार्ट हो चुकी है। हाँ, यदि मथुरा में Anshu की फैमिली शिफ्ट होती है तो Anshu अपने पेरेंट्स के साथ ही आएगी, लेकिन Anshu अभी छोटी है तो वो अपने पेरेंट्स के बिना कोई भी फैसला नहीं ले पाएगी। ये हम भी जानते हैं कि वो दिल से सपना के साथ है और जहाँ तक उस लड़की से हो सकता है वो पूरा सपोर्ट भी करती है। और यदि फैमिली के मेंबर कल को मथुरा में शिफ्ट होते हैं और ये उन्हीं की प्लानिंग है तो भी वो कुछ नहीं कर सकती। बस वो यही कर सकती है कि वो सपना का साथ कल भी देती थी, आगे भी शायद देती रहेगी। या हो सकता है एक टाइम के पीछे देखो फैमिली के दबाव में आकर वो शायद ये चीज़ें ना कर पाए, लेकिन हमें ये पता है कि दिल से वो सपना के साथ है और हमें उस बच्ची को तो कुछ भी नहीं कहना चाहिए। हाँ, उनकी फैमिली की गलती हो सकती है, क्योंकि जब राजवीर की डेथ हुई थी तो उन्होंने कोशिश की थी कि सपना के चैनल छिन जाए, क्योंकि उस टाइम पे जो सास ससुर के दिमाग में ये चीज़ें डालने वाले थे वो सिर्फ Anshu के पापा थे। उन्होंने कहा था कि ये तीसरी शादी कर लेगी, ये घर छोड़कर चली जाएगी। उस टाइम पे भी सपना ने अपने पेरेंट्स को, इन लॉज को ये समझा दिया था कि वो कहीं नहीं जाने वाली, वो कभी तीसरी शादी नहीं करेगी। उस टाइम पे तो शायद ये मामला थोड़ा सा शांत हो गया था, लेकिन ये चीज़ें हमें बाद में पता चली थी जब सपना ने ये नाराज़गी दोबारा से उनके सास ससुर के साथ हो गई थी। काफ़ी टाइम पहले भी जब आपने देखा होगा कि सपना मायके गई थी तो उस टाइम पे भी उनकी सास के साथ काफ़ी बहसबाजी हुई थी और उस टाइम पे अपने मायके से उन्होंने एक vlog बनाया था और उसमें कहा था कि वो जो तीसरा पर्सन है वो संभल जाए, वरना मैं ना मतलब अपने पेरेंट्स को, इन लॉज को छोड़कर कभी भी ये घर नहीं छोड़ूंगी। लेकिन शायद कई बार होता है कि पीछे पीछे से इस बार सपना को भी पता नहीं चला कि क्या क्या चीज़ें हो रही है और बात है ना वो और ज़्यादा बिगड़ गई। और ये बात भी इसीलिए बिगड़ी क्योंकि Anshu को उन्होंने अलग कर दिया। उनको पता था कि ये उसकी ताकत है, यदि इस ताकत को ही दूर कर दिया जाएगा ना तो सपना कुछ नहीं बचेगी। और जिस दिन Anshu को अलग किया ना उस दिन से सपना की हिम्मत टूट गई, उसके बाद वो दोबारा संभल ही नहीं पाई है। धीरे धीरे इन सब चीज़ों में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन आज उनके सास ससुर को ये चीज़ें का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उन्हें जो लाइफ लग रही है कि पैसे के दम पे हम मतलब अच्छी लाइफ जी लेंगे, तो ये एक टाइम के बाद उन्हें भी एहसास हो जाएगा। जो भी वो पर्सन है उनका खुद का पूरा परिवार है, लेकिन उन्होंने एक पूरे हंसते खेलते परिवार को उजाड़ दिया। दो बेटे पहले खो चुके थे, उसके बाद अब पोतियाँ भी चली गई है। तो आप बताओ कोई दूसरा बंदा आकर सेवा नहीं करेगा? ये हम भी जानते हैं वो प्रॉपर्टी या ज़मीन के लालच में ये सब कर रहे हैं, लेकिन हक तो बेटियों का ही बनता है, चाहे सपना छोड़ दे। और हम जानते भी हैं कि सपना कल को अच्छा कमाएगी, उनसे अच्छी लाइफ दे देगी, लेकिन जो हक बेटियों का था, जो दादा दादी के साथ वो खेलती थी, वो टाइम देखो सपना भी पूरा नहीं कर पाएंगी, क्योंकि एक कमी खलती है। शायद उन्हें भी घर काटने को दौड़ता होगा, जब पोतियाँ खेलती थी तो कितना अच्छा लगता होगा, अब दोनों बैठे रहते होंगे, ना कोई रौनक ना बहू घूमती हुई दिख रही है। तो शायद एक साल बाद जो भी उनका परिवार वहाँ पर उनके साथ रहेगा, वही इस मास्टरमाइंड का पूरा पूरा खिलाड़ी है और वही ये गेम खेल रहा है। आज से नहीं खेल रहा ये चीज़ें, बहुत टाइम से प्लानिंग हो रही थी। सपना ने कई बार मनाने की कोशिश की, कई बार समझाने की कोशिश की, लेकिन शायद अब उनके सास ससुर के ये दिमाग में चीज़ें डाल दी गई है कि सपना तीसरी शादी चल करके चली जाएगी, इसीलिए उनको प्रॉपर्टी मत दो। शायद यही एक वजह है कि सपना को इन सब चीज़ों का जवाब देने के लिए अपना हक भी छोड़ना पड़ा, क्योंकि वो चाहती तो वो कानूनी लड़ाई लड़ सकती थी, लेकिन उसने कहा था कि मैं लीगल कभी भी नहीं जाऊंगी, चाहे कुछ भी चीज़ें हो जाए। वो मैटर अपने परिवार के साथ ही संभालना चाहती थी और उन पैसों का वो कर भी क्या लेगी, यदि थोड़े बहुत मिल भी जाएंगे तो उतने वो मेहनत कर लेगी, क्योंकि यहाँ पर सोशल मीडिया पर ज़िंदगी का तमाशा बना कर रख दिया है। लोगों को यही लगता है कि ये अपने घर की इज्जत उछाल रही है, पर भाई जब चीज़ें इतनी ऊपर से हो जाती है ना, हम खुद को उस सिचुएशन में डालकर देखते हैं, समझते हैं ना, तब हम समझ सकते हैं कि चीज़ें कितनी ख़राब है उसके लिए। छोटा सा दुख बर्दाश्त नहीं होता, वहाँ तो उसकी पूरी लाइफ बर्बाद हो चुकी है। जहाँ लड़कियों की स्टार्टिंग होती है ना पच्चीस या तीस की उम्र में, तो आज लड़कियों की शादी होती है, क्योंकि एजुकेशन कंप्लीट करती है तब तक ये उम्र हो जाती है, लेकिन उसकी तो छोटी उम्र में शादी हो गई थी, तो आज वो पच्चीस साल की है, उस पर सारी परिवार की जिम्मेदारी थी, फिर भी वो हंसी खुशी खेल रही थी, मतलब अपने बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ टाइम स्पेंड कर रही थी। ये कह रही थी कि मैं तीसरी शादी नहीं करूंगी। अब तो सास ससुर ने भी उसका साथ छोड़ दिया है, अकेली है वो बिल्कुल, तो टेंशन तो बहुत सारी होती है। और दूसरा मतलब उसकी गलती भी नहीं है ना, बात ये है कि उसने उस रिश्ते को दिल से निभाया, फिर भी लोगों के कहने से उसके सास ससुर ने ये सब चीज़ें की। आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना।